नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे गुरु माँ सरोज देवी जी के यूट्यूब चैनल में। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिसके बाद हमारी आने वाली और भी ऐसी वीडियोस की जानकारी आपको आसानी से प्राप्त हो सके। आज हमारी गुरु माँ सरोज देवी जी आपके लिए saas ka Vashikaran totka लाई हैं, जिसे करने के बाद आप अपनी सास को अपने वश में कर सकती हैं। वह आपको अपने बेटी की तरह प्यार करेंगी, सिर्फ और सिर्फ आपका गुणगान करेंगी इस टोटके को करने के बाद। दोस्तों, मान लीजिए आपकी सास आपको हमेशा रोक टोक करती हैं, आपके बनाए हुए खाने में हमेशा नुक्स निकालती हैं, आपको कहीं पर भी जाने से टोकती हैं, आपके हर काम में नुक्स निकालती रहती हैं, आपके और आपके पति के बीच में लड़ाई झगड़े का कारण बन चुकी हैं। अगर आप अपने शादीशुदा जीवन को अच्छा करना चाहती हैं तो अपने सास को हमेशा अपने काबू में रखें, अपने वश में रखें, जिसे करने के लिए आज हमारे गुरु माँ सरोज देवी जी आपके लिए यह वीडियो बना रहे हैं। सबसे पहले करना क्या है, आप एक कागज़ लें, अपने सास का ध्यान करते हुए उसके बारे में सोचते हुए अपनी सास का सबसे पहले यहाँ नाम लिख दीजिए। मान लीजिए आपकी सास का नाम है देवकी, तो यहाँ पर आप देवकी लिख दें, जोड़ का निशान लगाएं, यहाँ पे आपने लिखना है इस तरीके से। दोस्तों, अब आपने अपनी सास की कोई तस्वीर लेनी है, इस तरीके से रखना है और इसे बंद कर देना है। इसे बंद करने के बाद आप दोस्तों इस तरीके से कोई भी बाज़ार से एक छोटी सी मटकी ले लें मिट्टी की, यह आसानी से आपको मिल जाएगी। इसके अंदर आप इसे रख दें। अब आपने यह सात लौंग लेने हैं, एक लौंग उठाना है, मंत्र का उच्चारण करना है और इसके अंदर रख देना है। ऐसा आपको सात के सात लौंगों के साथ करना है। मंत्र है ओम वश्यम क्रीं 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 हूँ हूँ फट स्वाहा। इस तरीके से सातों के सात लौंग आप इसके अंदर रख दें, इसको ढक दें और इसके ऊपर यह रक्षा सूत्र का धागा बांधना ना भूलें। आप इसे किसी भी सुनसान जगह मिट्टी में दबा दें अच्छे से और बिना पीछे मुड़े वापस आ जाएं। दो से तीन दिन के भीतर ही यह टोटका असर दिखाना शुरू कर देगा। आपकी सास सिर्फ और सिर्फ आपका गुणगान करती फिरेंगी, आपका नाम लेती फिरेंगी। यदि कोई दिक्कत या समस्या आती है, अधिक जानकारी के लिए स्क्रीन पे दिए गए नंबर पे कॉल करके आप हमारे गुरु माँ सरोज देवी जी से संपर्क करें, वह आपकी समस्या का समाधान ज़रूर करेंगे। धन्यवाद।